दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं 52 ऐसी चाइनीज़ ऐप जो कि इंडिया में बैन हो सकते हैं बहुत जल्द। आ, उस पर प्रस्ताव यानी कि बातचीत चालू है गवर्नमेंट के साथ, देखते हैं क्या होता है। बट वो कौन से ऐप से मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ और ये ज़रूरत क्यों पड़ी वो भी मैं बताने वाला हूँ। तो वीडियो लास्ट तक देखना है और अभी तक मैं यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा आने वाले वीडियो के अपडेट आपको मिल जाएगी, बिल्कुल फ्री, इसमें कोई चार्ज नहीं लगता। दोस्तों वीडियो पे आगे बढ़े से बता दूं कि यहाँ पे मैंने कैप क्यों लगाई, तो ये आप देख लीजिए कुछ इस तरह से इसमें मैंने कैप लगाई है और ये होने का रीज़न तो मैं आपको नहीं बता सकता, बट जो भी हो वो ठीक है। और आज के वीडियो में जो बात करने वाले 52 ऐप्स के बारे में, अब ये ज़रूरत क्यों पड़ी है 52 ऐप्स डिलीट करवाने के लिए और ये बातचीत क्यों चल रही है, इसके बारे में बात करने वाले हैं कि जो इंडिया और चाइना के बीच में थोड़ा अभी थोड़ा दिन पहले वॉर हुआ था थोड़ा बहुत, तो उसमें इंडिया के कुछ जवान शहीद हुए थे। तो इस बीच में ये थोड़ा बहुत चल रहा था, मतलब जो चला है इसकी वजह से जो भारतीय सुरक्षा एजेंसी है, इंडियन सिक्योरिटी एजेंसी, उन्होंने कुछ लिस्ट जारी की है। उन्होंने देखा है कि भारत में कितनी ऐसी ऐप्स है जो चाइनीज़ की है, मतलब चाइना की है, और वो लोग मतलब भारतीय यूज़ कर रहे हैं। तो इस समय प्रॉब्लम क्या हो सकती है, मान लीजिए गवर्नमेंट, चाइना गवर्नमेंट चाहे तो इन ऐप्स के थ्रू इंडिया की जो डेटा है वो ले सकता है, कुछ भी कर सकता है। तो जाहिर सी बात है यहाँ पे भारतीय सुरक्षा एजेंसी ने यहाँ पे लिस्ट जारी की है और गवर्नमेंट को बताया कि ये लिस्ट है और इस पर आप कुछ एक्शन जरूर लीजिए। उस पर बातचीत चल रही है, जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तब बातचीत भी चल रही है। आ, हो सकता है आगे आने आने वाले दिनों में ये सब कुछ बैन भी हो जाए या फिर आ, कम भी हो जाए, मतलब इस पर बैन हो जाए या फिर कुछ ऐसी जो रूल्स आ जाए जिसके थ्रू हमें यूज़ ना करना पड़े इस ऐप को। और मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा आप यूज़ ना करें। और ये रीज़न क्या है कि ये जो इनकी सिक्योरिटी है वो हमारे लिए सही नहीं है और इनके जो चाइना का रूल्स है वो भी हमारे लिए सही नहीं, क्योंकि वो चाहे तब हमारा जो भी डेटा है वो चाइना तक पहुंचा सकता है ये सारी ऐप्स, और इंडियन यूज़ ज़रूर करते हैं। और इस टॉपिक पे मैंने पहले भी वीडियो बनाया था कितनी चाइनीज़ ऐप है जो कि 100 प्लस से ज़्यादा चाइनीज़ ऐप है जो इंडियन यूज़ करते हैं और आपको यूज़ नहीं करना चाहिए और क्यों यूज़ नहीं करना चाहिए वो मैंने डिटेल में वीडियो बना के रखा है, वो जाके देख लेना। बट मैंने इस वीडियो में थोड़ा बहुत समझा दिया कि क्यों यूज़ नहीं करना चाहिए और ये जो 52 ऐप्स है वो कौन सी मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैंने कुछ लिस्ट दी है 10-12 में, अभी फिलहाल इस टाइम समझा देता हूँ, बट आपको पूरी लिस्ट जाननी है तो मैं डिस्क्रिप्शन में सारी लिस्ट दे दूँगा और सारी ऐप्स के बारे में बता दूँगा, जो लिस्ट है पूरी लिख दूँगा वहाँ पर, आप जाके देख लेना। मैं थोड़ी यहाँ पे इंपॉर्टेंस जो है ज़्यादातर जो इंडियंस यूज़ करते हैं इसके बारे में जो ऐप्स है वो बता रहता हूँ। तो पहली बात करें टिकटॉक, और टिकटॉक के बारे में मैंने पहले भी वीडियो बना के रखा है, आपको बिल्कुल यूज़ नहीं करना चाहिए और क्यों यूज़ नहीं करना चाहिए वो सारे वीडियोज़ देख लेना। तो अब यहाँ पे टिकटॉक, इसके बाद वॉल्ट, हाइट और vigo Video ये भी यूज़ करते हैं, उसके बारे में भी अलग से वीडियो आने वाला है और ये बहुत जल्दी बैन भी होने वाला है, मतलब प्ले स्टोर से डिलीट भी होने वाला है। तो क्यों होने वाला है वो भी मैं बताऊँगा, नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे उसके बारे में। अब बीगो लाइव, बीगो लाइव भी बहुत सारे इंडियंस यूज़ करते हैं जैसे कि, और we chat भी यूज़ करते हैं और share SHAREit, UC news, UC browser, वाई वाई वीडियो वो भी यूज़ करते हैं, और हेलो, लाइकी, कवाई कुछ इस तरह सारी एप्लीकेशन यूज़ करते हैं ज़्यादातर इंडियंस। और ये मैं कुछ थोड़ी सी एप्लीकेशन इस वीडियो में बता दी, बाकी की जो पूरी लिस्ट आपको देखनी है तो बहुत सारे जो पॉपुलर भी ऐप है उसमें भी, और बहुत सारी ऐसी ऐप है जो कि आप नहीं जानते हो कि बट इंडियन नहीं है, वो चाइनीज़ ऐप की है और उसको आपको अनइंस्टॉल करना है। तो वो लिस्ट पूरी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप जाके देख लेना। और ये बैन भी हो सकती है बहुत जल्द इंडिया में, हो सकता है ये जो मीटिंग चल रही है, प्रस्ताव जो रखा है वो पास हो जाए तो फिर वाह वाह हो जाए इंडिया में, क्योंकि ऐसी चाइनीज़ कंपनी के जो ऐप्स हम बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना चाहिए। इंडियंस ऐप होगी वही हम यूज़ करना चाहिए अपनी सिक्योरिटी के लिए और इंडियन सिक्योरिटी के लिए। तो ये कुछ आज के इस वीडियो में था। उम्मीद करते हैं आज का वीडियो पसंद लाइक कर लीजिए और चैनल पर सब्सक्राइब। Thanks for watching, bye.